जो Bhajanlal सरकार का जो ये बजट है, ये उनका पहला बजट होगा और ये आगे की जो Bhajanlal सरकार की दिशा है, किस तरह से आगे कदम लेकर सरकार बजट बनाएगी, किस तरह से खर्चा करेगी और कौन-कौन से सेक्टर्स को लाभान्वित करेगी, उसका कहीं ना कहीं ये रोड मैप होगा, सिर्फ एक साल का नहीं लेकिन अगले पाँच साल का। साथ ही अब हम देख रहे हैं कि राजस्थान में भी BJP की सरकार है और केंद्र में भी भाजपा की सरकार है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो विकसित भारत का जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो विकसित भारत का जो उन्होंने एक तरह से विजन तैयार किया है ट्वेंटी फोर्टी सेवन, उसको भी कहीं ना कहीं ध्यान में रखते हुए केंद्र सर, राज्य सरकार का ये बजट होगा। जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वित्त मंत्री हैं Diya Kumari, वो बजट प्रस्तुत करेंगी। लेकिन भजनलाल को, सीएम को कल शाम को ही उन्होंने बजट दे दिया था, तो एक तरह से ये Bhajanlal सरकार का ये पहला बजट रहेगा। हाँ, अब इसमें कई चुनौतियां भी हैं इस बजट में। राजस्थान को सेंट्रल टैक्सेस का करीब सत्तर हज़ार से ज़्यादा करोड़ का एलोकेशन मिला है, लेकिन राजस्थान के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है वो है डेट की। यानी कि जो पिछली गहलोत सरकार थी और जो पिछली सरकारें रही हैं वो अपने सोशल वेलफेयर स्कीम्स को फंड करने के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा पैसा कर्जा पे लिया है और राजस्थान का जो डेट है वो करीब पाँच लाख करोड़ से आगे पहुंच चुका है, यानी कि देश में ये सबसे ज़्यादा है, करीब थर्टी सेवन परसेंट बताया जाता है ऑफ जीडीपी। तो इसको मतलब किस तरह से चुकाया जाएगा, क्योंकि डेट बर्डन बढ़ता जाता है, तो कहीं ना कहीं ये सबसे बड़ी चुनौती रहेगी। साथ ही जो सोशल वेलफेयर स्कीम्स हैं वो कितनी चालू रहेंगी और कहाँ कहाँ कुछ बंद होएंगी, ये देखना भी आगे होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि जो अशोक गहलोत की लोक लुभावनी जो मोबाइल स्कीम थी उसको पहले ही सरकार ने बंद कर दिया था। साथ ही दूसरे स्कीम्स भी हैं, जैसे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर वाली स्कीम है, हेल्थ इंश्योरेंस बताया जा रहा है कि जो Bhajanlal सरकार है वो उसमें और एलोकेशन कर सकती है। फ्री बिजली की भी स्कीम थी, अब इसको किस तरह से सरकार आगे लेके चलेगी, पावर मंत्री ने बताया है, ऊर्जा मंत्री ने बताया है कि हो सकता है इसको सोलर रूफटॉप में कन्वर्ट करके उसे आगे लिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं राजनीति और राजनीतिक मैसेज को ध्यान में रखते हुए साथ-साथ अर्थव्यवस्था बिगड़े नहीं, इस सब को लेकर अगले पाँच साल का ये बजट आज वित्त मंत्री Diya Kumari प्रस्तुत करने जा रही हैं।